हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक नए धमाकेदार वीडियो में। तो आज का वीडियो बहुत ज़्यादा खास होने वाला है क्योंकि आप लोग देख ही सकते हो जो स्टॉक आपको बताने वाला हूँ मैं, उसका प्राइस कितना है, अट्ठारह रुपया है। तो मैं किसी भी स्टॉक को ऐसे वैसे नहीं बताता हूँ क्योंकि वो फंडामेंटली बहुत ज़्यादा करेक्ट रहता है, तभी मैं इस स्टॉक के बारे में बातें करता हूँ। क्योंकि मैं ये नहीं चाहता हूँ कि आप ये छोटा सा प्राइस देख के आप उसमें पैसा लगा दो और आपका पैसा डूब जाए। ना ना, मैं ऐसा नहीं चाहता हूँ। मैं वही स्टॉक को डिस्कस करता हूँ जो फंडामेंटली बहुत ज़्यादा करेक्ट रहते हैं, उसमें प्रमोटर होल्डिंग हो एंड सेल्स ग्रोथ अच्छा खासा हो, प्रॉफिट ग्रोथ अच्छा खासा हो एंड रिटर्न ग्रोथ भी अच्छा खासा हो और उसने एक दो साल के अंदर अच्छा खासा रिटर्न भी प्रोवाइड कर रखा हो। तो इसी बात पे आप इस वीडियो को लाइक कर सकते हो एंड इस वीडियो को शेयर कर सकते हो अपने दोस्तों के साथ, जिससे उनको भी बेनिफिट हो सके और ऐसे स्टॉक में वो इन्वेस्ट करके पैसा कमा सके। अभी देखो अट्ठारह रुपया चल रहा है, अट्ठारह दशमलव तेरह पैसा चल रहा है इस स्टॉक का प्राइस। अभी इसमें आप सौ क्वांटिटी बाय कर लो। अभी मान लिया आपने सौ क्वांटिटी बाय कर लिया, तो सौ क्वांटिटी बाय करने के लिए आपको कितना रुपया लगेगा, अट्ठारह सौ तेरह रुपया लगेगा। और आपके पास ज़्यादा पैसा है तो मान लो दो सौ क्वांटिटी बाय कर लिया तो अट्ठारह दूना छत्तीस, छत्तीस सौ छब्बीस रुपया लगेगा। तो आप इसमें ज़्यादा क्वांटिटी बाय कर सकते हो। ऐसे छोटे स्टॉक खरीदने का एक ही बेनिफिट रहता है, जिनको नंबर ऑफ शेयर ज़्यादा खरीद खरीदना है तो वो छोटे छोटे शेयरों में पैसा लगा सकते हैं। और वही शेयर में पैसा लगाना जो फंडामेंटली करेक्ट हैं कि उनको आगे चल के, जैसे ऐसे शेयर में पैसा लगाओगे, जैसे छोटी कंपनी में पैसा लगाओगे तो ये आगे चल के ना आपको बहुत ज़्यादा रिटर्न प्रोवाइड करेंगे। जैसे बहुत ज़्यादा मीन्स कि जब ये छोटी कंपनी है, स्मॉल कैप कंपनी है, जब ये मल्टी बैगर बन गया, मान लें इसमें आप पैसा लगाए, ये मल्टी बैगर बन गया और आपके पास सौ सौ शेयर हैं, आपके पोर्टफोलियो में सौ शेयर हैं, तो ये मल्टी बैगर बनेगा। मान लिया दो तीन हज़ार चला गया एक शेयर का दाम, तो आप समझ सकते हो कितना रुपया हो सकता है। तो इसीलिए सब लोग छोटा शेयर बाय करते हैं, छोटे प्राइस के शेयर को बाय करते हैं। बट उनको एक चीज़ ये याद रखना चाहिए कि कंपनी अच्छी होनी चाहिए, फंडामेंटली करेक्ट होनी चाहिए, तब भी उस शेयर में पैसा लगाना चाहिए, ना कि शेयर का प्राइस देख के आप उसमें पैसा लगाओ। प्राइस देख के पैसा नहीं लगाया जाता है, कंपनी का फंडामेंटल चेक करके तब पैसा लगाया जाता है। जो अच्छे इन्वेस्टर होते हैं वही काम करते हैं। बट अभी आपको शेयर प्राइस भी कम है और कंपनी भी अच्छी है तो उसमें पैसा आप लगा सकते हो। बस ऐसे कंपनी में आपको पैसा कम लगाना है। आप लोग देख सकते हो एक साल के अंदर जो रिटर्न प्रोवाइड किया है वो है सत्तावन परसेंट का रिटर्न प्रोवाइड कर दिया है। एक साल के अंदर सत्तावन परसेंट का रिटर्न प्रोवाइड कर दिया। मैं बात करूँ पाँच साल के, तो पाँच साल के अंदर एक सौ बारह परसेंट का रिटर्न प्रोवाइड किया, क्योंकि ये स्टॉक अभी दो हज़ार उन्नीस में लिस्ट हुआ है। दो हज़ार उन्नीस में ये स्टॉक अभी लिस्ट हुआ है, तो आप मान सकते हो दो हज़ार उन्नीस में, दो हज़ार बारह से ही लिस्ट है, बट अभी दो हज़ार पहले ये स्टॉक नहीं भाग रहा था, बट अब भागना शुरू कर दिया ये स्टॉक, तो आप लोग जो देख ही सकते हो। तो मैं बात करूँ इसका स्टॉक का नाम क्या है, तो आप लोग देख सकते हो इस स्टॉक का नाम ये इधर लिखा है काइनेटिक ट्रस्ट। तो आप इसे गूगल पे टाइप करके फर्दर रिसर्च करके आप इसमें इन्वेस्ट कर सकते हो। आगे चल के आपको इसमें बहुत ज़्यादा बेनिफिट होने वाला है।